नमस्ते चात्रों सुभम विद्याले की और से आप सबका स्वागत करता हूँ आज हम कक्षानो विसेई हिंदी पाठ आठ जिसका नाम है गुल मर्ग की खेडकी से एक रात इसका पठन करेंगे सबसे पहले हम इस लेखक का जो परीचे है वो जानेंगे ये पाठ के जो लेखक है उसका नाम है मोहन राकेश जिसका जन्म सन 1925 और उसका मृत्य सन 1922 में हुई थी मोहन राकेश का जन्म चालंदर पंजाब में हुवा था आप मोहन राकेश जे लेखक छे तेमनो जन्म में क्या तो के पंजाब जे राजिय से या चालंदर मा था यो हतो इनके पिता व्योसाई से वकेल थे येना जी पिताजी छे लेखक न ये व्योसाई मा शूम हता तो क्या वकेल परन्तु उनकी साहीत ये में बहुत रूची थे येना पिताजी छे तेना साहीत येमा वधार रास हतो अतो राकेश को बजपन से ही घर में परियाप्त साही वातावरन प्राप्त हुआ जेना कारणे सुन्थ यू एना पिता जीने पन साहीतियमा रस तो छेथी करीने राकेस ने पन बाल पन थीज एने जे साहीतियन वातावरन घर जेने उभू थाई उदू इन्होंने हिंदी तथा संस्कृत में एम्मे तक शिक्षा प्राप्त के उद्य विभाग के अद्यक्ष के रूप में अदिया पन कार्य किया और हिना पची ड़य ऋदे येवि ठोलेज जे चालन दर्मा आवेलाई एक हिंदीविभाग मां तिया अद्यक्ष न रूप मां और दिया सीख्षा क्या dif लांबाह समय शूती, तेने सारीका नामनी ये वार्ता संग्रहा आऊतो, ये पत्रीका आऊती, इमा पणिये अले संपादन करेलूँछे, बादी में स्वतंत्र लेखन करते रहे, और येना पची ते स्वतंत्र लेके पोतानाजी लेखोचे, ये लखेता हाता, कहानी लेखन क साथ साथ इन्होने उपन्यास और नाटक भी लिखे थे एड़ले केवी घणी टुकी वारताओ अने नाटको छे एपण यहने लखेला छे इनकी प्रमुखरच नावोमे एवो यहनी जेजे प्रमुखरच नावो छे कई-कई छे तोकि इन्सान से खंडहर नए बादल एक ओर आदमी आदी कहानी आबदीनी वारता हो छे तथा अंधेरे बंद कमरे न आने वाला कल प्रसिद्ध उपन्यास छे एनी टुकी वारता हो छे आजाड का एक दिन आधे अथूरे तथा लहरो के राज हंच इनके प्रसिद्ध नाटक है आजाड का एक दिन आधे अथूरे तो केक समर्थ वारताकार हता अने शाथे-साथे नाटिय कार पण हता गुल्मर्ग की खिड़की से एक रात परिवेश से लिया गया एनु एक लेक लेक चे परिवेश नामनो एमा थी आ पाठ से लेवा मावियो ची इस यात्रा उरुतांत में लेखकने गुल्मर्ग के प्राकरूतिक सोंदर येका स्वानुभूत विवरण प्रस्तुत किया गया है हवे आपने आ पाठ मा जेवे आपने जो पाठ तो आपी देज़े पन आ पाठ मा केवा सुम आगे शे तो के एक तो आप प्रवास्न वरणन यात्रा उरुतांत अटले के आप प्रवास्न वरणन करेलो चे आ लेखकने अन्ने गुल्मर्ग के जे कस्मीर मा एक प्राकरूतिक स्थान आवेलो चे जेनू नाम चे गुल्मर्ग अने तेनु प्राक्रुतिक जे सोंदर्या छे एनु भीवरण आ पाठ मा करेलू छे गुलमर्ग का सारा वातावरण इनको अपने में समाया सलगता है एनु जे वातावरण छे गुलमर्ग जे आखो एनु प्राक्रुतिक सोंदर्या छे यहने बधुए पोता नामा चमाईल होई यहने लागे छे गुलमर्ग की एक रात आज यह पाठ चे अवे तेने तिया लेखव के तिया गुलमर्ग नामना यह प्राक्रुतिक सुन्दर यहमा जे कस्मिर मा आवेलुछे तिया यहने एक रात विता वेली चे यहनु अकल पनी यह संदर्य इन्से भुलायाही नहीं जाता यहने यहार जे रातमना यहने शंश्मरणों से यह रात निजी यहने यादों से यहने भुलावीज नती सकती अब हम इस पाठ को पठेंगे गुलमर्ग एक कस्मिर मा आवेलुछे प्राक्रुतिक स्थान से यह प्राक्रुतिक चगिया से यहनों लेखक है आमा वरणन करेलुछे कूछ जगा है होती है चिनहे आँक एक बार देखती है तो चोंक उठती है फिर धिरे धिरे परीचित होकर उदासिन हो जाती है जब पहली बार गुलमर्ग गया तो मुझे वहा कुछ भी अस्धार नहीं लगा लेखक शुँकि से क्यों संथी पहला इलिवारी के हुँ गुलमर्ग मा जे कास्मिर मा जे आवेलू से प्राक्रोतिक स्थान त्यामू गयो त्या मने काई पन अवसाधारण लाग्यो नहीं एक खुला सपाट मेदान देवदारों के घने जुर्मूट और बस तब में कंटे भर में सारा गुलमर्ग देखाया था कि पहली बार तो किया बाद में भी कभी उस थान को पूरा नहीं देखवाया लेखक सुंके से के सरवातमा तो मैं एकलाक सुधी मां तो बधो गुल मर्ग नुँ जितले प्राक्रतिक सोंदर यह से बधो जोही लिदू पसे के महीनों दिवस पसे के मने वो अहिसास थी हो के हजी तो मैं पूरु जगिया से एमें जोही ज न थी उसे पुरा कभी देखा ही नहीं जा सकता अने आ सुंदर यहता जिन एटली से के आने आतमें पूरु क्यारे जोही सकता ज न से सायद यही कारण है कि गुल मर्ग में रहकर वहां के साथ व्यक्तिकी आत्मियता तीरे तीरे इतनी गहरी हो जाती है आपने को भी उस सपाट मेंदान के एक इस्ये के रूप में ही देखने लगता है कापती तितलीया उठते बादलो और बरफ से चमकती पहाड़ी हो की तरह जेवीरी ते एक कांपती तितलिया अटले के पतंग याओ के जे आम तेम फरता होई जी उठते बादलो बादलो सवार मा तो तो परवत माडा जे एनी माथे थी जता होई जे अने बर्फ से चमकीली पहाडियो की तर अने याना जी बर्फ वाडो जे प्रदेश छे ये पहाडियो नी जेम याना लोको साथी आत्मिये ता बंदाई दाई जे ओर वह पुरा विस्तार चिसमे वह सोयम भी रहता है उसे अपने में समाया से लगता है लेखक्सों केचे के जे विस्तार मा जे जग्या उपर क्यों रहू जो ये स्थान मा एने पणी के आपनु जी एवुजी के बधुई लागे चे सुरियो दई और सुरियास्त दोनो संधिया ये गना कोहरा तिली धूप और सब अपने रूप से जो की इतना परिचित होते हो भी सदा और परिचित बना रह जाता है अरले लेखक सुके छे क्या गुल मर्ग थी आपने ए जानुआ मड़े चे ए आपने अहिसास थाई चे एज एवुरितना कोक आपना थीज आपने छोडी ने आपनुज कोई वियक्ति आपने छोडी ने चतू रिये चे और आनो परिचित आपने थाई ने एवुज रित जे वस्तो आपने वधारग में चे एमा आपने आखो चेमा आपने एकदम आस्चिरे चकी थाई जाई चे अपने एने जोता रिये चे और फुलों में नए नए रंग भर जाते है वातावर्ण में नए नी कोपल फूल फूट आती है तक यानुजी वातावर्ण से एपन आख समय तमने एक नवड़ु अनुभावतिया थाई चे आणर रोमांच कारी शुरुष्टी येव शुरुष्टी नी तम्हे करी कलपना को नों करे है येव शुरुष्टी येव जगत चे येव तमने या प्राक्रोत आपने शोंदर हिया तमने तिया चोवा मलें शे बादोल तक सेलानी योकी पंग्तिया घोडे दोडाती नजर आती है सुरियाना जे कीरणों छे एपन आम एक बाजु थी बाजु थतावो येची ए आपनने नजर आवेचे रंगों के कुछ बिंदू हरियाली के पट पर जहां तहां चिटके है अले के हरियाडी यानी जे हरियाडी छ एना जे येटल आपन रंगों छे एपन हाम क्याक्याकःक आम वल सुप्राकास के कहाने nhưng नखहां क्याक्याक आपनने इबरफिला प्रदेश मां अपने घो आम lust अख जबूआ होद शहर बांद आपनने जहां मडें सहसा प्रकास चे चेश्चरणलमं प्रकास, शुर्य प्रकास के काही कणी प्रकास चे यहना थी नन्ही नन्ही पार दर्शक बुंदे पड़ ने लगते हैं लेके यानो जी बरफिलो प्रदेश्च चे तेमा थी यहना जी बिंडु ओर ले जी छाटावो पड़े शे एकदम पार दर्शक होई छे रंगिन पाइना जी छाटावो अपना ऊपर पड़ेता होय, एम बरफ नो पाण यहना जी छाटावो यहगे न चाहँ पड़ेश्च रंगिन चाटावो, यह आपने ऊपर पड़ेरले लागे है, अरियाली का सपना कोहा शेगे फूल में बद धल जाता है गारने अरियालेने शपनन दूंदी ही धूंद है चारो तरप शूं जोवा मढ़ेशे क्या रेक बरफिला प्रदेश मा तो के धूंद अरलेके धुवाड़ों जोवा मढ़ेशे और बेबस होकर फेली पगडंडियों की पतली पतली नरम बाहे अने क्या रेक पछी तो शूं के वही काम यह पन वातावरन त्यानू जोवा मढ़ेशे जव तक बादल बर्षेगा बाहे फेली रहेगी यही कोमल विश्मृत ओल निडाल के शूं के शे के बादल बर्षेगा लेके वर्साद आउसे अने जिये आपड़े आम बाहों फेलावीने आपड़े फेलावीने आपड़े अनुपव करता हो यही है शूरज चमकेगा तो फूल में से नया सपन जनमेगा यहां रोज रोज सूरिय होगे तो आपने का जेम सपन रोज नवा नवा आओ तो यह नवा नवा सपना होनी जेमजी आखी प्राक्रुतिक सोंदर यही है आपड़े आपने नव उज लागे वादड़ो ना पण यहां तेम पटक तावो एवु लागे चे पेडो और बक्रियो के रेवल पगदंडियो पर टक जायेंगे के यानोजी केटा बक्रावन एपन वस्तू तियां जोवा मडे चे एपन एक चग्या यही ते स्थिर जोवा मडे चे दीन तब रात की प्रतिक सा करता सा प्रतित होगा दिवस चे ए रात नी प्रतिक सा करतो एवु अपन ने तियां प्रतितर लेक एवु जोवा मडे चे आये गीतो सब कुछ खामोस हो जाएगा लेके जहें सांज आउशे तो जाने क्याम आखु वातावरान से एकदम सांत थाई जाई चे मेदान की व बूलती वो यहू लागे चे वाचाल लागे चे गुलमर की वह रात मुझे कभी नहीं भूलेगे लेका क्सूं के चे में प्राकुरुद स्थानमा रात वितावेली चे यहूं क्यारे नहीं भूलू में होटल की खिडकी में खड़ा था दूर बहुत दूर सामने से बरस्ति अनुभव करें कि हूँ उटल नी चेह ही कि हूँ बारी पास ही कि हूँ उप हो तो तियां दूर करलें के सामे नहीं बरस्ति खड़ा लेके वरस्ता वादलो नी जेम के मारा तरब आउता हाता में प्रतिक्सा कर रहा था कि कब वहां मुझ तक पहुंचे और मुझ में लपे अख़ाटावो शे यह वादलो क्यारे महारा तरफ आवे अने मनेई यह समावीले वरस्ती खटा में कीर जाने से बड़ा सुख मेंने बहुत कम जाना है यह यह इना मा जी क्यों शामाई जाओ यहाओ इस से अलग स्थिती है आयेकएक अलग स्थिती इस बार आती हुई घटा का हर संकेत मेरे था और में उसके बराबर का होकर अपनी खिड़की में खडा उसे बूला रहा था कि आ, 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 में लेखक्सूं के था कि इस बार आती हुई ंपनी खिड़की में खडा उसे बूला था एकी इमारे तरब खेंच ताह था ये वादड़ोंने जोईने के तुझी से कमजोर नहीं हुँ हवा तेज थी मगर कटा तेजी से नहीं बढ़ रही थी हवानु वाता वरण अतु एकदम तेज अतु मगर ये कटा येना वादड़ों से ये एकली वधी आम तेजी मा आटलेके चोर थी नता होता हालाकी तुफान बहुत उठा हुआ था तुफान आटलेके यानु जी ए तोफान अतु ए खुब वधार होतु बार-बार चोर की गरज होती थी वादड़ों से घाजता आता चिसे से धर्ती और आकास की सिरा ये कांप जाती थी यानु तोफान एटलू बद़ु होतु ए पहाडोंनु ए वादड़ोंनु के चेना थी धर्ती और आकास ये पन कांपी उठता हाता बार-बार सामनेके चित्रपट पर विजली कोंध थी थी अले के सामनों चे चित्र आतू या विजडी ओसे एकदम खडिकवार आवे खडिकवार वही जे और प्रकास का वह प्रकास नी पन आज श्थिती याती पयानक विस्पोर क्यारे येनों फयानेक विस्पोर थाई ये पन काई खबर नोती हर चीज को नंगा कर जाता था चेतली पन यानी वस्तू ओसे ये बधी वस्तू आम खुली थाई जदी ये ने खुस था कि थोडी देर में ये बुंदे मेरे उपर बरसेगी लेखक सुन के शेकी सामेती चीजी वर साध आवय शेशेर चेनाती सुन थाचे के ये मारा उपर वरस्टो शेशे विजलीयों का येआ कई मेरे उपर तुटेगा ये विजलीयों ना कड़ा का अणी ये पनी के मारा उपर तूट से मैं बाहे फshela कर सामने से उसे अपने ऊपर लेने के लिए तैयार था उपनी के मारा हाच फिला विने अणे एनले लेवा माट तैयार हतो मगर अचानक हवा रोक गई पसे शूंतियों, ए एकली बदी हवा एनूशी तफान एकली बदी आलतू तो तु चिनाती शूंतियों, एकदम अचानक छे, एकदम आकी रोकाई जएछे, बढ़ता हुआ तुफान, चाहा का तहा ठिठक गया, एनू आको ये तुफान तो ए वादडोनु ए वर्सादनु ए थोडिक वार माज तिया समेटाई जाई छे और दूर ही पर कटे पक्षी की तरह दम तोड़ेने लगा ये वादडू छे ये तुफान छे अने तिया नश्ट थाई जाई छे विजली की सांस रुक ने लगी ये विजली ओजे थाती थी गर्जिनाओ जे थाती थी ये पन तुफान का ज acron ४ उतर गया और उसके साथ ही मेराभी लंके तुफान कन जेकर तो ये पन उत्री गए summेरि ये पनारी पनी के बंदने उत्री घेनाे जेकर स्थे मा न सब्सक्राई प्याल्यने थे वित्मकों जेकर सुपतने 171315 वर्षाद आवतो होई तुफान आवता होई वादलो गरजता होई विजडिवो थती होई अन्ये एनों आपने अहिसास करो आवा जी समय छे एजीवन मा बहु ओचो टाइम आवता होई छे ते हुई एक से क्षण हर किसी के जीवन में किसी ना किसी रूप में अवस्ची आते होँगे अलेके जे गुलमर्ग मा जे लोको रहे छे तिया निवाज करे छे एवा लोको ना जीवन मा तो आवा क्षणों से आवो समय छे तुफान ने वो समय छे ये आवताज होई छे तभी तो जीवार जावानों मन थाई ए प्राकृतिक सोंदर येनू ए चग्यानू जेटलू महत हुआ चे वर्ना वहां हे क्या एक खुला सपाट मेदान जहां ज्यादा गोल्फ खेली जा सकती है लेके गोल्फ जेवी रमतों चे ये वुझ यहां रमाई चेन खुलू सपाट मेदान च व्यक्ति क्यों बार-बार वहां जहाना चाहता है क्या गोल्फ खेलन के लिए ही सुमेके खाली गोल्फ रमवाज जाई शे नई पर यानू प्राकृतिक सोंदर ये त्यां क्यारक-क्यारक प्रकृतिना एवा अनुपव थाई शे क्या जीवन मा एक बेवार जथता हुई श त्यानू प्राकृतिक सोंदर ये त्याना वर्षाद ये त्याने विजडियो ये एकदम लेखक्सुं क्याशे एकदम खुबच प्राकृतिक आनंद मैं अन्ने चोवालायक होई शे